दोस्तों ये है R B Tone Rapid Syrup. आज के वीडियो में हम इसी R B Tone Rapid Syrup के बारे में जानेंगे पूरी जानकारी, जैसे R B Tone Rapid Syrup में इंग्रेडिएंट क्या है, कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स इसमें मौजूद है, सारे न्यूट्रिएंट्स के फ़ायदे क्या-क्या है, डॉक्टर इसे कब और क्यों लेने की सलाह देते हैं, R B Tone Rapid Syrup के फ़ायदे क्या-क्या है और R B Tone Rapid Syrup लेने पर इसका क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, ये सब जानकारी आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं ये वीडियो आपकी जानकारी के लिए ही सिर्फ बना रहा हूं। मेरा मकसद आपको सिर्फ जानकारी देने का है। ऐसी कोई भी दवा लेने से पहले या ऐसी कोई भी सप्लीमेंट लेने से पहले आपको डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel, this is Aamir and you watching health care and medicines. दोस्तों R B Tone Syrup के बारे में जानने के लिए आइए सबसे पहले जानते हैं इसके न्यूट्रिएंट्स के बारे में। इसके न्यूट्रिएंट्स के बारे में जानें तो इसमें फेरस ग्लूकोनेट मतलब आयरन इसमें मौजूद है। इसके अलावा इसमें folic acid, vitamin B twelve और टोरिन मौजूद है। सबसे पहले बात करते हैं आयरन के बारे में, फेरस ग्लूकोनेट के बारे में। दोस्तों फेरस ग्लूकोनेट शरीर में आयरन की कमी को पूरा करता है। एनीमिया का इलाज करने के लिए डॉक्टर इसे लेने की सलाह देते हैं, जो Red Blood Cells की कमी के कारण ही होता है, जिसकी वजह से खून की कमी हो जाती है, शरीर में आयरन की कमी हो जाती है। और Red Blood Cells की कमी होने पर हमें कमज़ोरी लगना, थकावट महसूस होना, ज़रा सा चलने पर सांस फूलना या फिर चक्कर आने जैसी समस्या होती है। तब डॉक्टर ऐसी दवाइयाँ सजेस्ट करते हैं जिसमें फेरस ग्लूकोनेट हो या आयरन हो। तो आयरन एक इम्पॉर्टेंट मिनरल है। तो हमारे शरीर में पाया जाने वाला मिनरल में सबसे इम्पॉर्टेंट मिनरल आयरन कहलाता है, जो Red Blood Cells बनाने के लिए इसकी ज़रूरत पड़ती है, आयरन की ज़रूरत पड़ती है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में खून की कमी नहीं होती है। दोस्तों अब आइए बात करते हैं फॉलिक एसिड के बारे में। फॉलिक एसिड जो एक तरह का विटामिन बी है, जिसे विटामिन बी नाइन या फोलेट भी कहा जाता है। फॉलिक एसिड हमारे शरीर में नए सेल्स, नई कोशिकाओं का निर्माण करता है, नई कोशिकाएं बनाने का काम करता है और साथ ही साथ ये Red Blood Cells बनाने का भी काम करता है, जिससे शरीर में खून की कमी पूरी होती है। Red Blood Cells का एक और काम होता है, ये हमारे पूरे शरीर में ऑक्सीजन सप्लाई करने में हेल्प करता है, मदद करता है, जिससे हमारे शरीर में एनर्जी मिलती है, हमारे पूरे शरीर को न्यूट्रिएंट्स की जो ज़रूरत होती है वो पूरी होती है। इसके अलावा फॉलेट या फॉलिक एसिड एनीमिया जैसी बीमारी से बचाता है जो खून की कमी के कारण होती है, जिससे हमें कमज़ोरी लगना, थकावट महसूस होना और खून की कमी के कारण जो स्किन पीला महसूस होने लगता है, ऐसी समस्याओं से बचाता है फॉलिक एसिड। दोस्तों अगर हम बात करें फॉलिक एसिड की ज़रूरत सबसे ज़्यादा किसे होती है, तो आप अक्सर देखे होंगे कि प्रेग्नेंट वुमेन को गर्भवती महिलाओं को डॉक्टर फॉलिक एसिड ज़्यादा सजेस्ट करते हैं, क्योंकि फॉलिक एसिड की सबसे ज़्यादा ज़रूरत गर्भवती महिलाओं को ही होती है। गर्भावस्था के दौरान फॉलिक एसिड लेने से गर्भवती महिलाओं में एनीमिया से बचा जा सकता है, जो खून की कमी के कारण होता है। इसके अलावा फॉलिक एसिड गर्भवती महिलाओं में उसके होने वाले बच्चे की रीढ़ की हड्डी और ब्रेन डेवलपमेंट की ग्रोथ में भी मदद करता है, जिससे बच्चे की ग्रोथ में भी मदद मिलती है और बच्चे का ग्रोथ अच्छे से हो पाता है। इसके अलावा फॉलिक एसिड गर्भवती महिलाओं में उसके बच्चे को मेजर बर्थ डिफेक्ट होने से भी बचाता है। अगर फॉलिक एसिड का सेवन गर्भवती महिलाएं ना करें तो बच्चा कमज़ोर होता है या फिर बच्चे का वज़न काफ़ी कम होता है और साथ ही साथ माँ की सेहत पर भी इसका बुरा असर पड़ता है। फॉलिक एसिड की कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर बहुत सारे सप्लीमेंट सजेस्ट करते हैं, जिसमें से एक है फॉलवाइट टैबलेट, जिसका वीडियो मैं बना चुका हूं, आप जाकर देख सकते हो। दोस्तों अब आइए बात करते हैं विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में। विटामिन बी ट्वेल्व हमारे शरीर में बहुत सारे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये हमारे नर्व सेल्स को, नर्व सेल्स के फंक्शन को बेहतर करने में मदद करता है, जिससे नर्व सेल्स हेल्दी रहता है और हमारा नर्वस सिस्टम भी हेल्दी रहता है, जिसे तंत्रिका तंत्र कहा जाता है। क्योंकि जाहिर सी बात है, नर्व सेल्स हेल्दी रहेगा तो हमारा पूरा शरीर हेल्दी रहेगा और हमारे दिमाग की नसें भी एक्टिव रहेगी और हम दिमाग से भी अलर्ट रहेंगे। नर्व सेल्स को हेल्दी रखने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये विटामिन बी ट्वेल्व। और इसके साथ साथ जैसा कि मैंने आपको बताया, ये खून की कमी को पूरा करता है, नए सेल्स बनाने में मदद करता है और नए Red Blood Cells बनाने का भी काम करता है और हमारे शरीर में कोशिकाओं को, सेल्स को हेल्दी रखने में भी मदद करता है ये vitamin B twelve. Vitamin B twelve brain chemical को बढ़ाने में भी मदद करता है, मूड इन्हेंस करने में भी मदद करता है। साथ ही साथ विटामिन बी ट्वेल्व नसों को भी हेल्दी रखने का काम करता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनकी नसों में दर्द रहता है या फिर साइटिका जैसी दर्द की समस्या झेल रहे होते हैं, तो ऐसे लोगों को भी डॉक्टर विटामिन बी ट्वेल्व लेने की सलाह देते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व अक्सर उन्हें दिया जाता है जिनके हाथ पैर में झनझनी हो रही है या हाथ पैर सुन्न पड़ने जैसी समस्या हो रही है, कमज़ोर नसों की वजह से जो ऐसी समस्याएं होती है उसमें डॉक्टर विटामिन बी ट्वेल्व लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों अब आइए बात करते हैं R B tone rapid syrup का लास्ट न्यूट्रिएंट्स और इंग्रेडिएंट्स टोरिन के बारे में। टोरिन जो एक तरह का अमाइनो एसिड्स है जिसका काम है हमारे शरीर में बाइल एसिड प्रोड्यूस करना। बाइल एसिड डाइजेशन में हेल्प करता है, हमारे पाचन तंत्र को हेल्दी रखने में मदद करता है, जिससे हम हेल्दी रहते हैं और एक्टिव रहते हैं। बाइल एसिड हमारे लीवर में बनने वाला एक एसिड होता है जिसकी ज़रूरत हमें बहुत ही ज़्यादा होती है और जिसकी वजह से हम हेल्दी रहते हैं। दोस्तों, टोरिन शरीर में एंटीऑक्सीडेशन का भी काम करता है, जिससे इम्यूनिटी बढ़ती है और इम्यून सिस्टम एक्टिव रहता है। मतलब ये टोरिन इम्यूनिटी को बूस्ट करने में भी मदद करता है, जिससे हम कई तरह की बीमारी से बचे रह सकते हैं और साथ ही साथ हम वायरल इन्फेक्शन से भी बचे रहते हैं। इसके अलावा टोरिन शरीर को हाइड्रेट रखने का भी काम करता है और कैल्शियम रेगुलेट करने में भी मदद करता है टोरिन, जिससे शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं हो पाती है, जिससे हमारा बोन भी हेल्दी रहता है, हमारी हड्डियां मजबूत रहती है। इसके अलावा टोरिन हमारे हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा होता है और हमारी आइज़ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। यह हमारे आइज़ की रेटिना को भी हेल्दी रखने में मदद करता है, जिसकी वजह से हमारा विजन इम्प्रूव होता है, हमारे देखने की शक्ति, हमारे आंखों की रोशनी बढ़ती है। दोस्तों, टोरिन के भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसके बारे में अगर आप चाहते हैं कि एक वीडियो बनाऊं तो इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना सकता हूं। आप बस नीचे कमेंट कर दो, मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। दोस्तों, अब आइए बात करते हैं R B Tone Rapid Syrup के बारे में। कब और क्यों डॉक्टर इसे लेने की सलाह देते हैं और इसके फ़ायदे क्या-क्या है। दोस्तों, R B Tone syrup और R B Tone Rapid Syrup में थोड़ा बहुत अंतर है। R B Tone syrup का वीडियो मैं बना चुका हूं, आप जाकर देख सकते हो। ये है R B Tone Rapid Syrup. Rapid इसलिए इसका नाम है क्योंकि ये जल्दी काम करता है, क्योंकि इसमें टोरिन होता है। दोस्तों, R B Tone Rapid Syrup liver को क्लींस करने में मदद करता है और शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में मदद करता है। इसके अलावा R B Tone Rapid Syrup उन्हें दिया जाता है जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, जो बीमार रहते हैं, बार-बार बीमार पड़ते हैं, उनको भी ये काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा R B Tone Rapid Syrup energy level को बढ़ाने में भी मदद करता है, एनर्जी लेवल को बूस्ट करता है। साथ ही साथ हमारे हड्डियों के लिए और हमारे आँखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए भी बहुत ही मददगार हो सकता है R B Tone Rapid Syrup. इसके अलावा R B Tone Rapid Syrup अक्सर उन्हें दिया जाता है जिनके शरीर में खून की कमी है। अक्सर महिलाओं को ऐसे सिरप ज़्यादा डॉक्टर लेने की सलाह देते हैं। माहवारी के वक्त अक्सर खून की कमी देखने को मिलती है या प्रेगनेंसी में भी खून की कमी देखने को मिलती है, लेकिन प्रेगनेंसी में ये दवा लेने से पहले आपको डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको बार-बार कहता हूँ कि कोई भी दवा लेने से पहले आपको डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, अब आइए बात करते हैं R B Tone syrup लेने पर इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। अगर आप R B Tone syrup लेते हैं और इस तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे, जैसे पेट का अपसेट होना, पेट में दर्द होना, कॉन्स्टिपेशन होना, डायरिया होना, नौसिया होना, वॉमिटिंग होना या फिर स्टूल का डार्क हो जाने जैसी समस्या अगर आपको दिख रही है तो तुरंत R B Tone syrup लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर के पास जाएं। ऐसे साइड इफ़ेक्ट कभी-कभी ही देखने को मिलता है, लेकिन ऐसे साइड इफ़ेक्ट आपको दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें। तो दोस्तों ये तो था R B Tone Syrup के बारे में जानकारी। आपको मेरी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।